दोस्तों काफी वक्से खबर सामने आ रही है कि मलाइका अरोडा करने जा रही है शादी अरजुन कपूर के साथ इन दोनों के रिष्टे के शिर्वाद बहुत ही सालों पहले हो गई थी कहा जाता है कि अरजुन कपूर के रिष्टे की ही वजह से मलाई कारुणा ने अपने पती अपने सालों पुरारे रिष्टों को खत्म कर दिया था अरबास खान के साथ डाइवॉस ले लिया था और जब वो करने जा रही है तो इस तरहां पॉलिवोड की तो कई और भी एक्ट्रिस रही है जिन्होंने 40 की उम्र पार करने के बाद शादी की है और आज अपनी इस रिपोर्ट में उन्ही के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं इस लिस्ट में पहला नाम आता है प्रीती जिन्होंने साल 2016 में 41 नी असकी एश में जिन गुड़नफ के साथ शादी की थी लास एंजलेस में रहने वाले जिन गुड़नफ एक बड़े बिजनसमैन है और इन दोनों की मुलाकात एक इवन के दौरान हुई थी प्रीती जिन्टा को जिन से प्यार हुआ छोटे बक्त के रिलेशन्शिप के दौरान ही उन्होंने शादी करने का फैसला ले ली और आज अपनी जिन्टी में प्रीती जिन्टा काफी जादा खुश है इसलिए इसमें दूसरा नाम आता है उर्मिला मातोडका का जो हाल ही में कॉंटुवर्सी में घिर गई थी जिन्होंने हाल ही में कॉंटुवर्स को जॉइन किया लेकिन उसके बाद वोट्स ना मिलने की वजह से ये जीत नहीं पाई और इन्हें बदनामी का सामना भी करना पड़ा बता दे कि 42 यस की एज में उन्होंने महसीन अक्तर के साथ शादी की थी साल 2016 में ही और ये शादी पूरी तहां से गुप पहल के साथ इन दोनों की शादी की तस्वीरे सामने आई थी लेकिन इसकी शादी का किसी को भी पता नहीं चला शादी के दो साल बाद ही ये रिष्टा खत्म हो गया और मनीश शा ने इस बारे में ये कहा कि शादी करने का फैसला उनकी जंदगी का सबसे बुरा फैसला था आखरी नामाता है इस लिस में नीना गुपता का जिन्होंने 40 की उम्र नहीं बलकि 50 की उम्रत को पार करने के बाद शादी की साल 2008 में इन्होंने 54 यर्स की एज में विवेक महरा के साथ शादी की थी बता दें आप सभी को की विवेक महरा से पहले इनका रिश्टर है चुका था कुरिकेटर विवेन रिचर्ड के साथ जिन से बिना शादी किये इनकी एक बेटी भी थी और इनका नाम है मसाबा गुपता मसाबा गुपता एक बहुत ही बड़ी मेकप आटिस्ट है और इनके ब्रैंड्स भी चलते हैं और नीना गुपता की बात करें तो ये आखरी बार नजर आई थी मोवी बधाई हो में जहां इनका काम बहुत पसंद किया गया था तो दोस्तों ये थी हमायद लिए जिसमें हमने आखो बदाए कि कुछ एक रुसेस 40 की उम्र को पार करके शादी करती हुई नजराई है तो अगर मलाइका रोड़ा को लेकर इस बात को लेकर ट्रॉल किया जा रहा है कि 40 साल के पार कर चुकी अपनी उम्र मलाइका रोड़ा बढ़ी हो चुकी हो और दूसरी शादी करने जा रही है तो ये बात बिल्कुल गलत होगी क्या कहना है इस बारे में आप सभी का कमेंट करके ज़रू बताएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर और चानल को सब्सक्राइग के पिनाम बिल्कुल ना चाहें